Hello everyone, welcome back to Crash Biology. Hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। हमारा जो BSc 1st year 2nd semester का सिलेबस complete हो चुका है, तो एग्जाम की प्रिपरेशन तो स्टार्ट करनी पड़ेगी आप लोगों को। तो नोट्स आप बनाते गए होंगे, तो अब वही नोट्स आप रिवाइज करने का आपको टाइम है। तो अब रिवाइज करने के लिए तो पूरा डिटेल्ड वे में जो सेमेस्टर का ये पूरा सिलेबस complete कराया गया है, तो वो तो आप इतना पॉसिबल नहीं है कि कर पाओ, और अगर कर पाओ तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर उसमें भी आपको कुछ important topics बताए जाएँ तो कितना अच्छा होगा, तो आपकी प्रिपरेशन बूस्ट हो जाएगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। इसमें मैं आपको कुछ important topics बताऊंगी जिनको पढ़ के आप श्योर अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हैं। और अगर आप उनमें से हैं जो कि एग्ज़ाम के टाइम पे पढ़ते हैं, मतलब एग्ज़ाम से पहले पूरी ईयर आप कुछ दूसरी प्रिपरेशन कर रहे हैं कंपटीशन वगैरह की, तो आप एग्ज़ाम के टाइम पे आपने अपनी स्टार्ट करी है तैयारी, तो उस वक्त के लिए आपके लिए ये वीडियो बहुत कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो ये वीडियो स्किप मत करना प्लीज़, एंड तक ज़रूर देखना। एक एक टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है और सारे important topics आपको इसमें कवर कराए जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं। एक एक यूनिट के हम सारे टॉपिक्स देखेंगे, कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, तो वही सारे आप complete कर लेना। आपको कहीं और जाने की ज़रूरत भी नहीं है, आपको सारे, अ, जो भी टॉपिक्स हैं वो सब चैनल पे मिल जाएंगे। Crash Biology पे आपको इसमें अवेलेबल, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट अवेलेबल करवा दी जाएंगी, नहीं तो आप चैनल पे जाके जो भी अवेलेबल डेडिकेटेड अवेलेबल प्लेलिस्ट है उन पे देख सकते हैं, पूरा सिलेबस complete कर सकते हैं। तो चलो हम देखते हैं यूनिट फर्स्ट। पहले तो पेपर का नाम देख लेते हैं। पेपर का नाम है Archegoniates And Plant Architecture. तो आर्किगोनिएट्स में जो जो प्लांट्स आते थे हमने सारे पढ़े। फिर plant architecture मतलब किस तरह का मॉर्फोलॉजी होती है प्लांट की, एनाटॉमी और ये जो भी पैलिनोलॉजी, पैलियोबॉटनी, सारे हमने देखे थे टॉपिक्स। अगर आपने वो नहीं देखे तो आप जाके पहले complete कर लो। तो चलो पहले देखते हैं unit first, introduction to Archegoniates and bryophytes. Archegoniates और ब्रायोफाइट्स, इसमें हमें पहले आर्किगोनिएट्स के बारे में देखना है, जनरल कैरेक्टर्स, फिर ब्रायोफाइट्स के बारे में। तो इसमें आर्किगोनिएट्स की आपको डेफिनेशन पता होना चाहिए, कौन-कौन से प्लांट्स आर्किगोनिएट्स में आते हैं, कौन-कौन से इसमें क्या-क्या जनरल कैरेक्टर्स होते हैं। फिर ब्रायोफाइट्स के जनरल कैरेक्टर्स आपको देखने हैं, और उसके बाद जनरल कैरेक्टर्स के बाद आपको इसमें देखनी है ब्रायोफाइट्स के क्लासिफिकेशन और अडेप्टेशन देखनी है, किस तरह से अडेप्ट किया उन्होंने लैंड प्लांट को, और जनरल करेक्टर्स तो नॉर्मल ही है, वो तो आपको देखने हैं। तो ये ये सारे लेक्चर चैनल पर अवेलेबल हैं, तो आप देख लीजिए। आर्किगोनिएट्स में ये देखना है ब्रायोफाइट्स के जनरल करेक्टर। फिर उसके बाद ब्रायोफाइट्स के चार प्लांट्स दिए गए हैं हमें, रिक्सिया, मर्केंशिया, एंथोसिरोस और स्फैग्नम। तो उनमें भी सबसे इंपॉर्टेंट प्लांट्स ये दो प्लांट्स हैं, रिक्शिया और मार्केंसिया। इन दोनों को आपको कंप्लीट करना है, इनकी मॉर्फोलॉजी, एनाटॉमी और इनका रिप्रोडक्शन। तो पूरी लाइफ साइकिल इन दोनों प्लांट्स की आप कवर कर लेना। उसके बाद जेमा कप, तो जेमा कप क्या होते हैं, एसेक्सुअल reproductive स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो सब मल्टीपल ब्रायोफाइट्स में प्रेजेंट होते हैं, रिक्शा, मार्केंसिया सब में। तो ये भी आपको देखना है, इस पर शॉर्ट नोट आ सकता है। और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देखनी है स्फैग्नम की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्फैग्नम की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, और ब्रायोफाइट्स की फिर इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो आपको सबकी ही देखनी है, जैसे टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और ब्रायोफाइट्स, इन सबकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी ना किसी की इम्पोर्टेंस आ ही जाएगी आपके एग्जाम में, आप देखना ये इम्पोर्टेंट है। तो उसके बाद इसमें जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं ये कवर हो चुके हैं। इतने अगर आपने कर लिए आपका फॉर श्योर पूरा एग्जाम अच्छे से जाएगा, बढ़िया। सेकेंड यूनिट टेरिडोफाइटा, सेकेंड में टेरिडोफाइटा में हमें नॉर्मल सबसे पहले पता है जनरल कैरेक्टर्स देखने हैं टेरिडोफाइटा के। फिर उसके बाद क्लासिफिकेशन टेरिडोफाइटा का, फिर स्टील, स्टीलर सिस्टम हमने देखा था, उसमें डिफरेंट टाइप की स्टील्स थी, जैसे प्रोटो स्टील, तो डिफरेंट टाइप्स की स्टील्स को विद डायग्राम कंप्लीट करना है, अच्छे से तैयार करना है। Rhynia, Rhynia early land plant है, तो इसके बारे में इसका क्लासिफिकेशन, जनरल कैरेक्टर्स ये सब हमने देखे थे, तो ये आप यहाँ पे ये भी देख लेना, कंप्लीट कर लेना। और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस तो बताई दी, सबकी इंपॉर्टेंट है, तो टेरिडोफाइट की भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और फिर एक क्वेश्चन इसमें और रह जाता है, हीटरोस्पोरी और सीड हैबिट, तो इस पर शॉर्ट नोट आ सकता है और लॉन्ग में भी आ सकता है। और जनरल करेक्टर जो ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइटा के हैं और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, इन पे तो पक्का लॉन्ग क्वेश्चन आना है, आना ही चाहिए, क्योंकि बहुत लॉन्ग के लिए इसमें मटेरियल भी प्रेजेंट है। जिम्नोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स में आपको सबसे पहले जनरल करेक्टर्स देखने हैं, general characters, classification, economic importance, ये तीनों तो फॉर श्योर आप इन तीनों जो भी प्लांट्स हैं ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म, इनके देख ही लेना, कंप्लीट कर लेना, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन में आ सकते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिर जनरल करेक्टर्स, इसमें कुछ ऑर्डर्स दिए हैं जैसे साइकेडेल्स, नेटेल्स, कॉनिफरेल्स, इनके आपको जनरल करेक्टर्स देखने हैं। उसके बाद प्लांट है साइकस, तो साइकस की एनाटॉमी देखनी है, मॉर्फोलॉजी भी देखनी है, एनाटॉमी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रूट स्टेम लीफ इनके डायग्राम भी है, तो ये भी अवेलेबल है चैनल पे विद डायग्राम, पूरा अच्छे से प्लेलिस्ट अवेलेबल है, आराम से आप कंप्लीट कर लेना, बिल्कुल कोई टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है, क्योंकि Crash Biology पे सब अवेलेबल है 2nd semester से रिलेटेड। अब डिफरेंस देखना है हमें, डिफरेंस साइकस की जो रूट्स होती हैं नॉर्मल रूट और कॉरेलॉइड रूट, दो टाइप की रूट्स होती हैं, उनका हमें डिफरेंस देखना है आपस में क्या डिफरेंस है इनमें। और फिर जो कॉरेलॉइड रूट है इनका टीएस देखना है, टीएस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअली भी पूछी जा सकती हैं। unit-4 है पैलियोबॉटनी। पैलियोबॉटनी में हमने फॉसिल्स के बारे में पढ़ा था, मतलब फॉसिल प्लांट्स, जो प्लांट्स के रिमेन्स हैं वो किस तरह से फॉसिल बने, किस तरह से फॉसिलाइजेशन हुआ, क्या क्या टाइप्स है। तो इसमें ये शॉर्ट नोट्स आएंगे फॉसिल्स पे, टाइप्स ऑफ फॉसिल्स पे। जियोलॉजिकल टाइम स्केल का लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है और प्रोफेसर बीरबल साहनी का लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है, इनका कंट्रीब्यूशन क्या था इंडिया की पैलियोबॉटनी में। तो इनका कंट्रीब्यूशन हमने देखा था, इन्होंने काफ़ी प्लांट्स स्टडी किए थे, जो पैलियोबॉटनी स्टार्ट करी थी इन्होंने इंडिया में सबसे पहले, और इन, और इन्होंने एक इंस्टीट्यूट को एस्टेब्लिश किया था लखनऊ में, जिसको बोलते हैं Birbal Sahni institute of palaeobotany, BSIP। तो ये भी अवेलेबल है पूरा कंटेंट चैनल पे, सारे क्वेश्चंस आप अच्छे से देख लेना। फॉसिलाइजेशन भी इसमें लॉन्ग आ सकता है। अब नेक्स्ट है unit fifth angiosperm morphology. तो यहाँ तक तो ख़त्म हो गया हमारा जिम्नोस्पर्म, टेरिडोफाइट, ब्रायोफाइट्स और ये नॉर्मल पैलियोबॉटनी। अब यहाँ से जो मॉडर्न प्लांट्स हैं एंजियोस्पर्म, उनके बारे में स्टडी है। तो एंजियोस्पर्म की सबसे पहले मॉर्फोलॉजी। मॉर्फोलॉजी में हम क्या पढ़ते हैं, जो आउटर करेक्टर्स होते हैं, किस तरह से प्लांट या कोई भी एनिमल, मॉर्फोलॉजी नॉर्मल वर्ड की बात कर रही हूँ मैं, मॉर्फोलॉजी उसमें हम आउटर स्ट्रक्चर्स देखते हैं, आउटर बाहरी वो क्या क्या हमें उनमें दिखाई दे रहा है। तो प्लांट्स में क्या क्या दिखता है, रूट, स्टेम, लीफ, फ्रूट, तो इन्हीं सब की हमें स्टडी करनी है। तो root system in flowering plants, इसमें सबसे पहले टाइप्स भी देखने हैं और मॉडिफिकेशंस भी देखने हैं रूट्स के। तो ये मॉडिफिकेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही स्टेम के, स्टेम के टाइप्स भी देखने हैं और मॉडिफिकेशंस भी देखने हैं, और दोनों चीज़ें आपको complete करनी है, दोनों रूट और स्टेम की, दोनों की। यही बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, विद डायग्राम करना और विद एग्जाम्पल। लॉन्ग क्वेश्चन आएगा इसका। और उसके बाद फ्रूट के टाइप्स और इन्फ्लोरेसेंस के टाइप्स, इन्फ्लोरेसेंस के टाइप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका भी डायग्राम और एग्जाम्पल दोनों इंपॉर्टेंट है। और स्पेशल टाइप्स ऑफ इन्फ्लोरेसेंस होते हैं जैसे वर्टिसिलास्टर, हाइपेंथोडियम, तो इन सबको की, इन सबको complete कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस पर एक एक इन्फ्लोरेसेंस जैसे वर्टिसिलास्टर लिख के दे दिया, write a short note on verticillaster या write a short note on racemose, इस तरह से आपको दे सकता है शॉर्ट नोट में। और लॉन्ग क्वेश्चन में देगा पूरा टाइप्स ऑफ इन्फ्लोरेसेंस, तब आपको रेसिमोस, साइमोस और स्पेशल टाइप सब बताने हैं। तो ये एंजियोस्पर्म मॉर्फोलॉजी वाले यूनिट में हो गया।
Plant anatomy unit six, इसमें हमें देखना है टाइप्स ऑफ टिश्यूज। सबसे पहले टाइप्स ऑफ टिश्यूज देखने हैं, मेरिस्टेमेटिक, परमानेंट, ये देखने हैं, इन, इनके भी टाइप्स होते हैं मेरिस्टेमेटिक और परमानेंट के, वो भी देखने हैं। फिर थ्योरीज ऑफ एपिकल मेरिस्टम, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, थ्योरीज और ऑफ एपिकल मेरिस्टम। उसमें थ्री टाइप्स की थ्योरी आपके सिलेबस में मेंशन है, जैसे apical cell theory, estrogen theory और ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी। तो ये एक लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है थ्योरीज ऑफ एपिकल मेरिस्टम करके, और ऐसे भी आ सकता है write a short note on tunica corpus theory, write a short note on estrogen theory या एपिकल सेल थ्योरी। तो ये इस तरह से आ सकता है। तो इसके भी हमने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देख लिए। अब यूनिट सेवेंथ है हमारी reproductive Botany. ये one of the biggest unit है। इसका एक एक जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है हर एक टॉपिक, तो आपको वो complete करके जाना ही पड़ेगा। अगर बाकी यूनिट्स में आप छोड़ भी सकते हो, कुछ स्किप कर देते हो तो चलेगा, लेकिन इस यूनिट में आप अगर स्किप करोगे तो आपको ये ट्रस्ट नहीं है कि कौन सा टॉपिक आ जाए आपके एग्जाम में। सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं और सारे मैंने कवर कराए हैं, आप जाके चैनल पे अवेलेबल प्लेलिस्ट में देख लेना। तो कौन कौन से हैं, माइक्रोस्पोरेंजियम, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस। माइक्रोस्पोरेंजियम में हमें देखना है किस तरह से जो मेल गैमेट बनता है वो कहाँ पे बनता है, तो वो माइक्रोस्पोरेंजियम में बनता है। तो पूरा एंथर के बारे में हमें स्टडी करनी है। फिर माइक्रोस्पोरोजेनेसिस मतलब मेल गैमेट के बनने की पूरी प्रोसेस मेल गैमेटोफाइट की। मेल गैमेटोफाइट क्या होता है, पॉलन ग्रेन होता है। तो अगर ऐसे करके आ जाए कि पॉलन ग्रेन का डेवलपमेंट बताओ तो फिर आपको यही लिखना है मेल गैमेटोफाइट के बारे में, कंफ्यूज मत हो जाना। माइक्रोस्पोरोजेनेसिस और डेवलपमेंट ऑफ मेल गैमेटोफाइट या पॉलन ग्रेन, तो ये इतना मेल, मेल पार्ट के लिए हो गया। अब फीमेल मेगास्पोरेंजियम मतलब कहाँ पे बनता है ओव्यूल, ओव्यूल जो होता है वो कहाँ पे बनता है। उसके बाद बनना देख लिया हम किस तरह से प्रोसेस होगी ओव्यूल के बनने की। तो उसके बाद टाइप्स और स्ट्रक्चर देखना है ओव्यूल का। फिर मेगास्पोरोजेनेसिस किस तरह से फील, जो फीमेल गैमेटोफाइट होता है, एम्ब्रियो सैक होता है, वो किस तरह से बनता है। फिर उसके बाद एम्ब्रियो सैक का स्ट्रक्चर और एम्ब्रियो सैक के टाइप्स, एम्ब्रियो सैक के टाइप्स क्या क्या हैं, बाइस्पोरिक, मोनोस्पोरिक, ये देखने हमें। ये एम्ब्रियो सैक या फीमेल गैमेटोफाइट, इन दोनों में से किसी भी तरह से पूछा जा सकता है, तो ये इंपॉर्टेंट है, एम्ब्रियो सैक या फीमेल गैमेटोफाइट दोनों नाम से आ सकता है, कंफ्यूज नहीं होना है आपको। फिर पॉलिनेशन, पॉलिनेशन में क्या देखना है, जो मेल गैमेट है वो किस तरह से फीमेल गैमेट तक पहुंचता है, पूरी प्रोसेस देखनी है हमें, वाटर के थ्रू या एयर के थ्रू या इंसेक्ट्स के थ्रू, ये सारी प्रोसेस पूरी कवर करी गई है Crash Biology चैनल पे, तो आप वो भी देख लेना। फिर उसके बाद फर्टिलाइजेशन, प्लांट्स में फर्टिलाइजेशन क्या, क्या बोला जाता है एंजियोस्पर्म में, डबल फर्टिलाइजेशन, क्योंकि यहाँ पे जो दो मेल गैमेट्स होते हैं वो एक फीमेल गैमेट और सेकेंडरी न्यूक्लियस दोनों से फ्यूज करते हैं और जाइगोट और एंडोस्पर्म बनाते हैं। तो वो पूरी प्रोसेस देखनी है, सबसे इंपॉर्टेंट है फर्टिलाइजेशन, और इसका क्वेश्चन आएगा डबल फर्टिलाइजेशन करके, लॉन्ग भी आ सकता है शॉर्ट भी आ सकता है।
वो एंडोस्पर्म, इसके बाद एंडोस्पर्म देखना है हमें। एंडोस्पर्म के टाइप्स देखने हैं, थ्री टाइप्स के एंडोस्पर्म्स होते हैं, न्यू सेल, न्यू सेलर और न्यूक्लियर और सेल्यूलर और हेलोबियल, तीनों टाइप्स के एंडोस्पर्म देखने हैं। उसके बाद यूनिट, लास्ट यूनिट है एट्थ यूनिट पैलिनोलॉजी। ये बहुत छोटी यूनिट है, इसमें सिर्फ एक लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है, स्ट्रक्चर ऑफ पॉलन, जिसमें मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी पूरी पॉलन की देखते हैं हम, तो वो सिर्फ एक क्वेश्चन बन सकता है लॉन्ग, बाकी सारे शॉर्ट क्वेश्चन बनेंगे। उसमें कुछ टॉपिक्स हैं जैसे aeropalynology, palaeopalynology, forensic palynology, pollen allergy, और उसके बाद जो एक और टॉपिक है टेक्सोनॉमी में पैलिनोलॉजी का क्या रोल है। तो ये इन पर शॉर्ट नोट्स आएंगे, और नहीं तो एक क्वेश्चन में शॉर्ट नोट में सारे ये जितने टॉपिक्स हैं सब मेंशन भी कर सकता है। इतने छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, इतने छोटे छोटे टॉपिक हैं ये, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। तो इतना सारा इम्पोर्टेंट आपका complete हो चुका है आज के वीडियो में। तो आप पूरा अच्छे से रिवाइज करना, अच्छे से नोट्स complete करना, और अगर अभी भी आपने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है तो आप जाके Crash Biology पे अभी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। आपके लिए पूरा सिलेबस वहाँ पे complete कराया गया है 2nd semester का। और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि आपके जो फ्रेंड्स हैं उनको भी पता चले क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो पूरा इम्पोर्टेंट इसमें मैंने कवर कर दिया है। और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करना, और जितने ज़्यादा इस पर जितना रिस्पॉन्स आएगा उतना हमें मोटिवेशन मिलेगा, क्योंकि सिर्फ आपका रिस्पॉन्स ही है हमारा जो भी मोटिवेशन है, सिर्फ आपका रिस्पॉन्स है, उसके अलावा तो कुछ भी नहीं है। आप जितना ज़्यादा शेयर करोगे, लाइक करोगे, कमेंट करोगे, उतना हमारे लिए मोटिवेशनल होगा वो। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, और अगर चैनल पर नए हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और अगर पुराने हो तो कमेंट भी कर देना किस तरह किस तरह की लगी आपको ये वीडियो, और अपना डाउट भी कमेंट कर देना। अगर कोई और टॉपिक है जिस पे आपको वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट कर देना। Thanks for watching.